Hello everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं सेवियां कस्टर्ड, या फिर आप कह सकते हैं सेवियां कस्टर्ड फालूदा। और ये बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, बहुत ही टेस्टी है, बहुत जल्दी बन जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने एक पैन ले लिया है, इसमें ऐड किया है वन टीस्पून देसी घी। जैसे ही घी गर्म हो जाता है इसमें ऐड करेंगे हम आधा कप मोटी वाली Sevaiyan. इसे हम दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। हल्का सा इसका कलर चेंज करना है, बहुत ज़्यादा इसको डार्क नहीं करना है। जैसे ही थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा इसे हम साइड में रख देंगे। यहाँ पर हमने दूसरा पैन ले लिया है, इसमें ऐड करेंगे हम चार कप दूध। चार कप दूध में से आधा कप दूध हम बचा लेंगे, जिसे हम बाद में यूज़ करेंगे। तो फाइनली इसमें मैंने साढ़े तीन कप दूध यूज़ किया है और आधा कप दूध हम रख देंगे साइड में। जैसे ही दूध में बॉईल आता है गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे हम चीनी वन फोर्थ कप। चीनी को अच्छी तरह से घुल जाने तक हम पका लेंगे, अच्छी तरह से डिसॉल्व कर लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे भुनी हुई Sevaiyan. इसे हम लो फ्लेम पर पकने देंगे जब तक कि ये बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाए तब तक हमें पकाना है। इसे आप बीच-बीच में चलाते रहें। अब यहाँ पर हमने यूज़ किया है आधा कप दूध जो हमने साइड में रख दिया था। इसमें ऐड करेंगे हम two and half tablespoon vanilla custard powder और इसी जगह आप स्ट्रॉबेरी फ्लेवर भी यूज़ कर सकते हैं, पिस्ता फ्लेवर जो आपको पसंद है आप उधर ऐड कर सकते हैं। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हम चेक कर लेंगे कि Sevaiyan अच्छी तरह से पकी हैं कि नहीं। तो ये अच्छी तरह से बिल्कुल पक गई हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हो गई हैं। इसके बाद इसमें हम कस्टर्ड ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आप चलाते रहिए दूध और इसमें कस्टर्ड ऐड कर दीजिए। अब इसे दो से तीन मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। जैसे कस्टर्ड की कंसिस्टेंसी होती है बस उसी तरह से हमें पकाना है, बहुत ज़्यादा थिक नहीं करना है। अगर इन केस थिक हो जाता है तो आप इसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर दीजिए तो ये बैलेंस हो जाएगा। दो से तीन मिनट के बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे। यहाँ पर हमने यूज़ किया है इस तरह के शॉर्ट ग्लासेस। आप चाहें तो वो डिस्पोजेबल ट्रांसपेरेंट ग्लासेस भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बेस में हमने ऐड किया है Jelly. Jelly आप कोई भी फ्लेवर का ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने स्ट्रॉबेरी Jelly और mango Jelly यूज़ किया है। जैसा उस पैकेट पे इंस्ट्रक्शन लिखा होता है उसे फॉलो करके आप Jelly बना लेंगे। उसके ऊपर हमने कस्टर्ड की लेयर दी है और अब ऐड किया है हमने कुछ फ्रूट्स। तो जो भी सीजनल फ्रूट्स अवेलेबल हैं आप इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़े से अंगूर, केला और आम यूज़ किया है, जिन्हें छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे।
इसके ऊपर हम फिर से कस्टर्ड की लेयर देंगे। अब इसके ऊपर हम ऐड करेंगे रेड वाली jelly, I mean strawberry jelly. और ये देखने में बहुत अच्छी लगेंगी और खाने में भी बहुत टेस्टी होती हैं। और इसके ऊपर फिर से मैंने थोड़ा सा mango ऐड किया है और फिर से इसके ऊपर हम कस्टर्ड ऐड कर देते हैं। इस स्टेज पर आप इसे फ्रिज में रख दें, पूरी तरह से ठंडा करें और जब आप सर्व करेंगे उस टाइम आप इसके ऊपर आइसक्रीम ऐड करिए। आइसक्रीम आप कोई भी फ्लेवर का यूज़ कर सकते हैं और इसे हम गार्निश करेंगे Strawberry sauce से या फिर आप rose syrup भी यूज़ कर सकते हैं। और फाइनली semiyan custard falooda बन के बिल्कुल रेडी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और अपने एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में। आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और थोड़ी भी अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then take good care of yourself and your loved ones. Bye bye.